सी में भचकते यूँ ही रहते सहारा न मिल गया होता देम तेरा प्यारे सत्गर हमें न मिल गया होता ना थी सुधयात माती ही ना ही था क्याल ही घर का हमेशा काल देश को जी हमेशा काल देश को जी समझते अपना ही घर था सस्माया में थे गए बचाया ना हजूर दिने होता देम तेरा प्यारे सत्गर हमें न मिल गया होता ना थी अच्चाई हमरे में ना था गुण भी कोई पर ले फिर भी रहमत से दाता भगत बने जो थे निखले नजर करम गर दाता हम पे ना हो गया होता देम तेरा प्यारे सत्गर हमें न मिल गया होता ये चब्स हमें तेरा से दोता अच्चाई ðूलकाई देम दोत cloudy दोतो मुण भाइ ना व करें बादो अच्चाई अच्चाई धूनल्ड़ your शाह सतनाम जी सतबुल तेरे गुणगा नहीं सकता मीत जो धूर चरनन की तेरी क्या सिपत सुना सकता सेवक तेरे को एदाता प्यार ना मिल गया होता पता नहीं जीदाता जी हमारा ने क्या होता प्रेम तेरा प्यारे सतबुल हमें ना मिल गया होता धन्दन सत्गुरु तेरा ही आसरत धन्दन सत्गुरु तेरा ही आसरत जद पीर दे दरिशन पाले ने होने होर किसे था जाना की जद पीर दे दरिशन पाले ने होने होर किसे था जाना की जाती डिग पै इसी दे चर नाच जाती डिग पै इसी दे चर नाच होने होर था सी तु चुकाना की होने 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 चर नाच इत्थो मन दिया मुरादों पाले तूं दुख दिल दे खोल सुणा ले तूं सुना ले तूं किसे हो रिदे दर्दे सुपे जाके तूं ने चोडी नो पैला ना की जाद या मुरत पीता ले तूं किसे हो रिदे खोल सुपे जाके तूं अंदरदा ओने लगने बिल लू प्यास नहीं जाद पीरिदा मिल गया मैशाना ओने ओर तूं ना की की जद की रिद मिल जागीर गई ओ दुनिया मेरी अमीर गई अमीर गई जद ताज महल रिच बैठ गए फिर कुली दे विच जाना की होन प्रेमिया खुशिया दूर नहीं तूरेडा होन रंजूर नहीं तेरे सृते हाथ शासत नाम जीदा तेरे सृते हाथ शामस्तान जीदा होन दुखा नेले आना की जद पीरित दल्च पाले में घूड होरिंक से शाम जाना की दन दन सत्ग्रू तेरा ही असर माली की साजनवाजी प्यरित सासंग जीओं माली का नाम सुखों की खांग है इनसान गम दुख दर्द चिंता परेशानियों में उल्चा रहता है इन टेंशनों की वज़े से तरह तरह की रोग पैदा हो जाते हैं एक मातर दवाई जो तमाम टेंशन चिंता को खतम कर दे हर तरह की बिमारी में आपको आतम विश्वास दे वो दवाई है राम नाम अल्ला गौर्ड खुदारब की भग्दी नियमा नुसार अगर इनसान सुमरन करे आदा घंडा सुबो आदा घंडा शाम को कम से कम ज्यादा जितना मरजी दो गंडे तीन गंडे चार गंडे जितना सुमर करेंगे आप उतना ही आपका सरीर आपकी आतमा बल्वान होते जाएंगे गं, दुख, दर्द, चिंता मिटती जाएंगे और परमानंद की प्राप्ति होनी शुरू हो जाएगे ये परमानंद क्या है? परम आनंद एक शब्द का अगर संदी विशेद करते हैं तो मिनिंग्स मतलब है परम जो सहनी से भी परे हूँ पर सहा जाए आनंद, लजज़त, खुशी, सुवाद संसार में दो तरह के सवाद होते हैं जीभा का सुवाद और इंद्रियों के भोग विलास का सुवाद जीभा का सुवाद किसी को नमकीन अच्छा लगता है किसी को मीठा अच्छा लगता है कोई करबे पे खुश है तो तरह तरह के लोग तरह तरह के सुवाद किसी को कुछ किसी को कुछ किसी को कुछ या फिर कोई इंद्रियों के बोग विलास का आशिक है उसी स्वाद में पागल हुआ रहता है जिसे देखता है उसको उसी आईने में उतारता है गंदी सोच हमेशा दिल औ दिमाग में चलती रहती है सोच चले सुमरन करो खत्म हो जाए लेकिन उस पे जब इनसान अमल करने लगता है तो बेड़ा गरक हो जाता है उसकी बरवादी के दिन शुरू हो जाते है चलो लोगों को ये सुआद अच्छे लगते है हमने आगे बहुत बार कहा कि हम आपको गरंटी देते हैं अगर आप सुमरन करें मालिक के नूरी सुवरूप के दर्शन होंगे फिर जो परमानन्द आएगा जो भी सुआद आपको अच्छा लगता है उससे अरबों खरबों गुना बढ़के होगा और पर्मानेंट होगा जीबा का सुआद इंद्रियों के भोग बिलास क्षणिक है जितनी देर जीब के संपर्क में नमकीन मीठा जो भी है तो सुआद है और जैसे वो चला गया तो मुँ बखबखा हो जाता है इंद्रियों के भोग बिलास से भी इनसान हमेशा आनंद पर्मानंद नहीं हासल करता वो भी शनिक होता है पर्मानेंटली आनंद और वो भी अरबों खरबों गुना बढ़के अल्ला वह गिरु मालिक के नाम में है उसके मेथड में उसके युप्ति में एक बार जाप करो तो वो लगातार बना रहता है लगातार वो पर्मानंद आता रहता है अंदर एक नशा रहता है तंदृस्ती रहती है होंसले बुलंद रहते हैं ये लगता ही नहीं कि ये काम आपसे नहीं होगा जब आपकी आत्मा कमजोर होती है छोटे से छोटा काम भी पहाड लगता है और जब आत्मा बलवान हो जाए पहाड भी कंकर के समान लगता है मुश्किल से मुश्किल काम इनसान कर सकता है आत्म बल चाहिए अंगारों पे चलते हैं लोग चलो वो तो साइंस की किरपा है साइंस में लोग कई तरह की चीज़ें लगा लेती हैं लेकिन आपको यह बताते हैं आत्म बल के सहारे भी अंगारों पे चला जा सकता है आत्म बल के सहारे कैंसर जैसे ब्यान करों को जड़ से खत्म किया जा सकता है पर यह आत्म बल बढ़ जाए और इसको बढ़ाने का एक मात रुपाए प्रभू के नाम का सुम्रन है सिवा करो परमार्थ करो और प्रभू के नाम का जाब करो ये दोनों मिलके ही आपको वो आतंबल देंगे जिसके सहारे आप अपने विचारों पे जीत हासिल करेंगे और माली के दर्श दिदार के लाइग बनते जाएंगे टेंशन किसी चीज़ का हल नहीं है आप चिंता करते हैं चिंता से कोई भी समस्य हल नहीं होती बलकि सरीर बरबाद होता है आपका मन आपे हाबी होता है आप परेशान रहते हैं चिंता छोड़ दीजिए टेंशन फरी रहो आदमी कहते हैं कहना असान है कि टेंशन फरी रहो मैं रह नहीं सकता चिंता तो होती होती है टेंशन तो होती होती है संद जूट कहते है हमें भी पता है टेंशन क्या होती है चिंता क्या होती है लेकिन हम आपको उसका सलूशन बताते हैं टेंशन फरी होने का सलूशन आत्म विश्वास बिल पावर बढ़ाना है जो कि राम नाम के जाप से सिवा से बढ़ती है जो आप अपने विचारों का अपनी मुठी में कैद कर सकती हैं मन को जैसा चाहें वैसा चला सकते हैं मन के हाथों की कटपितली नहीं बनना अल्ला वही किरू तो राम के नाम के कठते दिले बनके देखो, दोनों जहां में खुशिया मिलेंगे, परमानन्द मिलेगा, लज्जत से माला माला हो जाएंगे. तो टोरेंटो कैनेडा से बात करने वाले हैं और सिडुनिय अस्टेलिया से, बोलो भाई बात करो. पिता जी आपके बचन सुथे को और एक्षा नहीं रहते बात करने की? जी पिता जी जो वी राइस में पॉब्रम चाज़ वेए और सिय दिये, पिता जी आपके नहीं पात करने की? हां बेटा बात कीजिए मालेक साथ बोलो पिता पिता जी जी बोलो आप सुमन करो महनत करो कोई भी परशानी ऐसी नहीं होती जो इनसान हलना कर सके आप सुमन करें और महनत करें मालेक साथ देंगे पेटा पिता जी सुमन अच्छे करा चले अशियर ह二 है बेटा है अश्राद애 बेटा आप जुम्न करीं ही करें चले न चले फिगर न конकิर अपने आप चलेगा सुम्न करए जरूश कि मैंने आदा गंता या गंताशंब ऐसे शाम को почти नहीं करना है बस और पूरा जाग के करें आपको लगता नींद आती है, तो आजके खूल के कर लें, खड़े हो के कर लें, जैसे मरजी, लेकिन करें से है सुमरण, क्योंकि आदमी बहाने чल पढ़ता है, मन अरामी है, कि भाई नींद आ जाएगी, तो आप खड़ के कर लो, कि वार हम हस्ते होते हैं कि वही सुमन करना है, आपको अगर नींद आती है तो आप या तो स्टूल पे बैर जाओ छोटे से पे, पाल थी मार के, देखते हैं नींद आती है कि निए गाद बार आई तो दढाम से गिरे फिर नहीं आएगी, पिता जी, पिता जी, पिता जी पिता जी, पिताजी, तान-तान साथ गुरु ते रहे है असरा, पिताजी, मेरा लौक तो गुम हो गया तो प्ले जो इसके लिए माशी देना, जी पिता यहां नंबर लिखा देना, पिता, क्या नंबर था और फिर से वो और लौक इट आपको दिया जाएगा, पिता, नारा अश्रवाद बिटा, बचनों पिरो सुमन करू बिटा ओके पिज़ तांतान सथ गुरू तेरे है अश्रा जी परशाद बनगा पिटा, सेवा सुमन मनलगी ये मालिक सी पैरवरी, मालिक रहाम करम से नवाजी, आश्रवाद जी, आस्सेलिया से, बोलिया पेठी ताम-साथ गुरू तेरा ही रासाओ जी वो लिये पेठी आप गी का बेटा पेठी है 13 साथ ठी 15 अंडर इसे लिए पेठी आप पेठी सिढनी तो पेठी काल का रहा है पेठी पेठी आप गी इसेफ ठीक थे पेठी सेलिए इसाइख संगत पारुटी जी याश्रा बइटा जी पिदी इसाइख संगत पर बेटी पिटी तुभी असेलिया दी सासंगत अपर पिटी एक बहुत वग्णापार उपकार एक बेश कीम्टी अनमोल दाप पिटी रुमरू नाहीज रुपविछ पिटी अबी सानो पिटी आप जी जाप जाप जी बहुत भावट ठैंक पिटी जी पिटा पिठी याँ पिठी जी बड़ा अश्रवाद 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 पेटा आप जी बड़ा में रह्म को बयानी हो सब्दा बफटी साड़ा बफटी कहने पटी जी जी ने पटी लिए पटी लगया मेरे सहब आख वड़ा जिस पावेट इस दे बफटी आप जी ने पटी यह बेश शमार खुशिया ने ले पटी तूसी सानु चुल लया पटी जी अग जी ता बहुत बहुत आन्वाद पटी यदि जेह नी बेह सागे पटी ऐसे लए पटी acia असी जी बेटा जी बेटा आप सबका प्यार है प्यार है प्यार प्यार मुहबब बचनों पे रहरे के सुमण करना मालिक रहमतीं करता है पेटा आए पीक कराँगे और रहसे पाँगे पिटी जरा गोप फोत्व अखुमंगे शह फिक्वार भी नतीर नहीं जारे नहीं जाए पिटी के जिए लोग जोगीयां से पिटी सोच्च्च था जिए भी छोगी प्र नुष्ट लोगी जाके पिटी मुसनाओंगे पर पटी गर्व क्या नहीं जा जाधा जेदर बिटी जाएड हो एदा पिटी वने सनाथें पिटी dared हाँ जी जी सनाथें बोट जी पिटी हो आगे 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 शाध नाम जीदे पर्द वेज साथ हुर में होएं बुलाया पेर किसे रह ने थे हाथाया आगे से लिया तो तोड़ा पटा आगे आगे शासत नम जीदे । पता आगे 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 शासत नम जीदे । पता वाजिए वाजिए जी बिलकुल बिलकुल बेटा बिलकुल आश्रवात जी बिलकुल बिलकुल आश्रवात जी बिलकुल आश्रवात जी बिलकुल आश्रवात पती शीवाद दो पती के ऐसे तरह दरी प्रमादे का माले चग गए बच्छर के एस सालें पिती जी बेटा सिवा सुने मन लगे पिता गरों में खुशियाने मालिक से प्यार बड़ी मालिक से दुआ करते हैं और आप सब को आशिवाद देते हैं कि आप और इंसानियत में अच्छे कर्मों में, भले कर्मों में आगे बढ़ो, मालिक खुश्यां भख्षे। जी पिटी, पिटी पर्शाद रखा थी पिटी, दृस्ची बाखे पर्शाद बना दे पिटी। जी बेटा आश्रवात परशा बन गया पेटा सब्लों लेना सुमर करना सिवा सुने मनला के मालिक से प्यार बड़ी आश्रवा पेटा जी बेटा आश्रवात लाइब मैसेज हैं सुखमन इंसा और इंजेस्टड अरुबा प्यारे पिता जी अगले बीर बार मेरा पीमटी का गिसाम है मैं जो भी पढ़ता हूँ वो याद नहीं रहता नाई मैं पढ़ाई पर ध्यान दे पा रहा हूँ प्यारे पिता किरपा मेरा मारग दर्शिन करें जी विटा बचनों पे रहो सुमन करो और गंटा सुबा शाम सुमन करो जब भी पढ़ने बैठो पांच मैं सुमन करो नारा लगा के पानी पिए और पांच मैं सुमन करने से पहले थोड़ा हो सकते नेचर कुनिहरो दूर तक निघा मारो अगर पेड़ पोदे आपके आसप हर भी दिन सा एडिलेड ऑस्ट्रेलिया पहरी पिता जी मैंने अपने पत्री के लिए बीजा के लिए अपलाई करना है जी आश्यवा पेटा सुम्र करना और हिम्मत करो मालिक साथ है पेटा अश्यवात सोलोमन तबिल इंसा मोल नागरिक पर्थ ऐस्ट्रेलिया से मजदिस में बेटे हैं जी वेलकम पहरी पिता जी मैं शास्त्रामजी कि रिनेस बेलफिर फोर्स रिंग का परशाल लेना चाहता हूँ जी जी और परशाद वाड़े आएं भाई परशाद है डिबा ओए का राड़ा परशाद थोड़े ही यहां खड़ा होगा कोई आगे वो पता नहीं कहां चला गया तो अभी परशाद आपको देते हैं पेटा और यह केरे मैं प्रेमी संजीब इंसां के साथ भार्त भ्रमन क आया यह और मॉस्ट वेलकम और आप जाईए हर जगा जहां भी जाना चाहते हैं पर शाले जी इनने एक और बात लिखी है जो उस तरह का तो मुश्किल है थोड़ा कलर चेंज करके बैसा बना देंगे जरूर देंगे इनने लिखे मैं सतरम चरी सेवा तरम बड़ा कुरता पजामा लेना चाहता हूं आप और कुछ पाते हो और यह सोचिए कितनी कीमत है इन कुरते पजामे की आपको लगता रहता नहीं किते टाई शाई पैंट शाट रते फेर आएं जी वेटा जरूर ये भी आपकी इच्छा जरूर पूरी करेंगे जिम्मेबार नोट करने संज वेलकम आप शाट सामजी गिनेस पैलेफिर फोर सुविन में शामिल हो गए है नारा लगा दीजिए परशाद देजिए जी आश्रवाद परशाद देजिए तो परिसासंगे जी हमने उस दिन वैसी ये कहा कि जाम पी ने तुनोंने जाम भी पिया है और आज शाट सामजी वेलकम बाये विर्दी भी पहनी जी वेट आश्रवाद आश्रवाद और इनकी बरदी भी शाट ओर गिरीनेस की बरदी भी दीजियेगा आश्रवाद बैठ जाएगे प्लीज टेक यूर सित तो जो भी शासंगेत पद्हरी है आप सब को बहुत स्वागत जीया ना आश्वा बेटा, आश्वात धन्नन सत्गरो तेरह आश्रा थड़िसमे के लिए गृप्या सभी इसी प्रकार अपने अपनी जिगा पर बैठे रहें जो बहने भाई लंबे समय से बिमार हैं पहले परसाद नहीं लिया और जो नशा छोड़ने के लिए हैं भाई ने भाई वाली साइड में और बहनों ने भाई वाली साइड में आगया आगर परसाद लिलेने हैं आश्रम में काफी जिगा पर सेवा चली हुई है जो भी सेवा करना चाहते हैं आप अपने अपने प्रांथ के 25 में अम्रों से मिलकर सेवा कर सकते हैं और जो पकीश सेवा में अपना नाम लिखवाना चाहते हैं भाई भाईवाली साइड बें, जहां महा भयान के फारम भरे जा रहा है और बेहने बादें भेनों वाली साइड में आ गयाकर अपना नाम लिखवा सकते हैं। शाम के मजलीश का समय पांच वजे का है और सुभा के मजलीश का समय आठ वजे आप वुजिन्या गुरुजी के हुकम नो सारा आप सभी को जाने की इजाज़त है पंडाल में बुजर्गों वाले कबिन में के वल बुजर्गों ने बैठना होता है लंगर भोजन जब आप आश्र में ग्रहन करते हैं तो सरधा के साथ लंगर ग्रहन क्या करें विकार बिल्कुल भी ना दाने दिया करेंजी धनन सत्गरू तेरा ही आश्र अे झाल, वाल, रह consumers परोचों ऑख हा वाल, खरून प्रGu, वाल, उन्यों, भी ने आप होता है देंगलальगों झाह दातए ने वाल, छे प्रेस्टेक्स कके। इंगर रह सब्सक्ते हैं